आप हमारे संत्वानी चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हाँ, बैल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल न भूलें ताकि हमारी किसी भी वीडियो की सूचना सबसे पहले आपको मिलें इस प्रसंग में आपको अनंत आनंद की अनभूती होगी, आनंद बाहर की चीज नहीं है, एक बात और हम बता दें, आप चाहें कि में रुपिया पैसा देकर के बजार से खरीद ले, तो संभव नहीं है, यह आनंद हरदय की चीज है, हरदय में आप ठाकुर को बिराजमान कर यह भगवान की भक्ति को बिराजमान करिया, आयुद्या में भगवान ने तो जनम लिया, लेकिन भग्ति देवी के जनम नहीं हुआ, भक्ति का जनम मिठला में ही हुआ, जनकपुर में ही भक्ति का जनम हुआ, भगवान और भगवान की भक्ति, जब दोनों एक ही हिर्दय में भी राजमानों हो तब प्रमात्म के दर्शन हो सकते हैं कहीं नजर नहीं आएगा आपको ठाकुद मैंने आपको पताया भी था कौर्वों की सभा में बड़े-बड़े ज्यानी बठेते किसी को भगवान के व्राट सुरूप का भी दर्शन नहीं हुआ एक संजय को दर्श भगवान से एक बार नरजी नज पूछा ठाकुद मैं रहते कहां हुआ को इस थानों बशेश तो बताईए हमें तो कहीं नजर आते नहीं इस थान क्या बता रहा है भगवान ने खुद बताया नरजी के लिए नाहं बसामि बेकुंठे योगी निनाम हिर्दय नचो मद भक्ता यत्र गायंती तत्त श्ठा मिनार दो जहां मेरे भक्त लोग प्रेम पूर्व किर्दन करते हैं मैं वहां हाजर होता हूं द्रश्टी चाहिए जैसी द्रश्टी और बैसी ही श्रिष्टी धनुस यग्य में भी जाकी रही भावना जैसी प्रभुमूरत देखी तिन थैसे आपकी भावना क्या है किस भाव से कौन सा कार्य कर रहे मैंने आपको बता दक्षे प्रजापती ने यग किया लेकिन भाव ये था कि संकर भगवान को निच्चा दिखा यक्य जैसा पवित्रकारिय करके भी अगर आपकी भाव ना ऐसी है तो भाव ना आपकी इससे भल नहीं होगी बोलो जैशी कृष्टा भाव कहां है आपका उस भाव की बाद है क्यों बोले भाव बिना बाजार में बाजार जाते हैं सब चीज का मोल तो करना ही पड़ता है भ ठाकुर बिना भाव के मिल जाएंगे इतनी महेंगा सवदा है ठाकुर से खरीदने के लिए बहुत आसान नहीं है भाव बिना बाजार में वस्तु न मिलती मोल भाव बिना हरी क्यों मिलें या सभाव शहिते हरी बोल राजा लोग बैठे हुए थे हज्जारों देश देश के भूपति नाना आये हम सो जोपन उठाना महराज देश देशांत्र के राजा महराज है लेकिन परमात्म के सब को दर्शन नहीं हुए आपका भाव कहा है इस भाव पर आप विचार करते हैं